तो गाइस इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि skinny fat लोगों को पहले muscle build करनी चाहिए या fat loss करना चाहिए और इस वीडियो के end में बताऊंगा वो best supplement जो skinny fat लोगों को एक sexy, lean, aesthetic, physique देंगे तो इस वीडियो को पूरा देखे अगर आप skinny fat से चुटकार अपाना जाते हो What's up YouTube, दसके रोगों कित लिएन बैक वितर दर वीडियो अगर आपने मैं अचले लगेता सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बड़न में क्लिक करें और साथ-साथ बैल आइकन को भी जरू दबाए जो सब्सक्राइब बड़न के साथ में है उसका फायदा होगा जब भी मैं अपनी वीडियो फिल्टर में अप्लोड करूँगा तब यह आपको अपने अपतर देगा तो सब्सक्राइब बड़न के साथ उस घंटे को दबाना ना भूले बैल आइकन को ज़रू दबाए मेरी वीडियो की अपने आप नोटिफिकेशन में जाएगी तो क्या आपने बैल आइकन को दबाया उस घंटे को लिलाना ना भूले आज की वीडियो बहुत ही important वीडियो है इंडिया के लोगों के लिए क्योंकि आज की वीडियो है same nutritional information वीडियो और जो भी मेरी nutritional information वीडियो होगी वो सारी sports, science, nutrition based होगी हर सीज के पिछे की science बताऊंगा हर सीज के पिछे का logic बताऊंगा So let's get started तो आज की वीडियो है उन लोगों के लिए जो लोग skinny fat है skinny fat से आपको समझ के आता है skinny fat जो लोग पतले है बट मोटे है और वो पतले मोटे कैसे है उनका जो structure है वो बिल्कुल पतला है बट उनके fat percentage जादा है ये होते है skinny fat एक होते है endomorph जो मोटे होते है जिनका naturally structure चोड़ा होता है और उनका fat percentage भी जादा होती है एक होती है mesomorph मेरे जैसे ना वो थोड़े आप बोल सकते हो वो genetically lucky है वो mass gain कर सकते है इसलिए cutting कर सकते है फिर आते है actomorph actomorph में होता क्या है कि वो बिल्कुली पतला इंसान होता है बट उसका fat percentage बिल्कुल कम होता है तो उसका goal होता है main muscle gain करना mass gain करना मेरा goal है muscle gain करना जो कोई endomorph होगा उनका main goal होगा shred करना तो skinny fat बीच वाले कहा जाए क्योंकि इन लोगों को समझे नहीं आता है कि पहले वो cutting करे या gaining करे mass gain करे shredded करे keto करे carb करे carb loading करे carb loading करे कितनी सारी डाइट है वो करे क्या जिससे कि उनकी muscle gain हो जाए और fat loss हो जाए क्योंकि at the end अगर आप fitness करना चाहते हो तो आपको एक ही goal रहने वाला है वो है muscle gain and fat loss तो ये कैसे कर सकते है skinny fat log ये मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छे से explain कर सकता हूँ बहुत ही अच्छे से क्योंकि जो मेरे साथ में gym करता है बंदा जो मेरे साथ में हमेशा gym करता है जो लोग मुझे instagram पे follow करते है उन लोगों को पता होगा कि वो बंदा बहुत ही पहले skinny fat था और अब उसकी जो muscle है वो बहुत साथ build हो चुकी है और उसका fat percentage है वो nearly 7 आ चुका है तो ये कैसे हुआ उसने क्या किया इसके पीछे का logic क्या है कि जो लोग skinny fat है वो पहले mass gain करे shred करे क्या करे तो सबसे पहले इनसान का अगर जो skinny fat है उनका focus कहा होना चाहिए कि अगर वो mass gain करने जाएंगे तो क्या होगा उनकी muscle आ जाएगी आप सोच के देखो कि अगर आप skinny fat है अगर आपने कार्ब जादा लेने लगे आप मोटे होगे तो क्या होगा है fat percentage यह जो fat level होता है वो उन लोगों का जादा होता है बट वो पतले होते हैं तो पहले उन लोगों को अपना ये skinny में से fat निकालना पड़ेगा जब उनका skinny बज़ जाएगा फिर मैं बताऊँगा क्या करना है तो fat कैसे निकाले basically आपके पास 2-3 option है अगर जो skinny fat है उसका पहले focus होना चाहिए अपने उस skinny में से fat को अठाना जब आपकी fat percentage कम हो जाएगी तो आप बिल्कुल पतले हो जाओगे आपको लगेगा यार मैं तो बिल्कुल सिकूड़ों सा हो गया मेरा तो बिल्कुल सिकूड गया तो पहले आप क्या कर रहे थे पहले कूण सा आरनोल बन गये थे पहले भी तो आप बिल्कुल skinny थे बस उसमें fat था आपको fat थोड़ी चाहिए आपको muscle build करनी है आपका main goal क्या है muscle build fat loss तो पहले आप fat loss करे जब आप बिल्कुल fat loss कर चुके आपका body fat percentage कम हो जाए तब आप easily muscle build कर सकते हो easily कहने का मतलब है कि आप अच्छा nutrition follow करके कर सकते हो क्योंकि अगर आप skinny fat हो और अगर आप direct जाओगे क्या करने mass gain करने muscle gain करने तो वो नहीं हो पाएगी क्योंकि आपकी body में पहले ही इतनी मोटी एक fat की layer चड़ चुकी है उस fat की layer को कम करना है कम करना है कम करना है जब आपकी fat layer अच्छी हो जाएगी तो already आपकी automatically आपकी muscle दिखने लग जाएगी उन muscle का size बेशक से छोटा होगा बट वो muscle दिखेगी उन muscle को हम बड़ी कर सकते हैं एक अच्छे nutrition से fat अटाना पड़ेगा जब आप only skinny बच जाओगे जब आपने fat percentage कम होगा तब आप mass gain कर सकते हो mass gain के लिए बहुत ही अच्छा nutrition available है और मैं अभी future में बताने वाला हूँ की अच्छे से जो skinny लोग है वो mass gain कैसे कर सकते है muscle build कैसे कर सकते है तो अभी के लिए मैं बता देता हूँ कि आप basically protein high रखे अपना तक ही आपकी muscle जब आप break down करो gym में जाके तो रिपेर हो सके fat कभी भी लेना मत बूलो fat के ओपर मैंने video बना ही है how to increase testosterone वो जाके जरूर देखो अगर नहीं देखी अभी तक तो fat कभी मत अटाए अगर आप थोड़ा बहुत water level भी hold कर सकते हो adjust कर सकते हो तो आप carb भी ले सकते हो high carb diet भी ले सकते हो जिसमें fat भी होगा protein भी होगा और carb भी होगा but carb के साथ साथ आपको थोड़ा बहुत fat भी आएगा but अगर आप नहीं बता देता हूं फिर से कि आप skinny fat हो तो आपको पहले skinny से fat रणाना पड़ेगा फिर जब आप बिल्कुल skinny बच जाओगे तब आपको अपने muscle building goal की तरफ जाना पड़ेगा बहुत जादा confusion ने इस topic को लेकर और मैं नहीं चाहता कि लोग ऐसे ही confused बैठे रहे और सोचे कि हम क्या कर सकते है तो अब बात करते हैं कि skinny fat लोगों के लिए best supplement कौन सा होने माला है supplement का का काम क्या होता है कि जो चीज आप food से नहीं ले पा रहे हो जो amino acid आप food से नहीं ले पा रहे हो तो वो आप natural supplement से ले सको तो skinny fat बहुत जादा मेरे को बोलते है कि हम gainer ले क्या हम protein ले क्या ले हम BCA ले हमें mass gainer मिला है हमें ultra mass मिला है तो पहले ही आपकी fat percentage जादा है अगर आप एक gainer खाओगे तो आपकी fat percentage और बढ़ जाएगी आप मोटे तो हो जाओगे पर आपका क्या aim है मोटा दिखना या आपका aim है बिल्कुँ shred lean physique दिखना तो सबसे best option है उन लोगों के लिए एक अच्छे protein पे invest करें क्योंकि after your workout आपकी body को protein की requirement पड़ेगी अगर आप उसे food से नहीं दे पा रहे हो naturally food से जो मैंने video इवनाई वे post workout की तो आप लोगों को एक अच्छे supplement की जरुत पड़ेगी जो है protein supplement description में जाके देख सकते हो best supplement available है आप लोगों के लिए protein supplement हुआ आप लोग क्रेटीन ले सकते हो आप लोग BCAA के लिए मैंने video बनाई हुए है कि आप अगर extra advance में workout कर रहे हो फिर आपको BCAA की जरुत पड़ेगी fish oil और multi vitamin ये आपके forever supplement है ये आप भी ले सकते हो तो description में सारे best supplement available है बट mass gainer की तरफ मत जाओ बबाबा मत जाओ इसके बारे में मैं video बनाने वाला हूँ कि protein चाहिए लोगों को या mass gainer चाहिए full video होगी तो ये है मेरी recommendation skinny fat लोगों को skinny में से fat अटा दो जब skinny बच जाएगा तो उसमें muscle breed कर सकते हो और आप supplement में आप best supplement add कर सकते हो protein, creatine, BCAA वो depend आपका budget क्या है पर सबसे पहला जो recommendation होगा वो होगा protein का forever तो बस ये थी मिरच की video जिसमें मैंने आप लोगों को बताया कि अगर आप looks की इनी fat हो तो आपके पास क्या option बसता है कि आप अपनी muscle breed कर सके और fat loss कर सके तो बस आज के लिए तना ही ये तिम्हें अच की video अगर आपको video चलेगी तो like ज़रूर करे लाइक करा करो यार आपके लिए बना रहा हूँ ये वीडियो ये information पूरे दिन रात पढ़के आपके लिए ला रहा हूँ तो इस वीडियो को like करना ना बुले ऐसे ही support करते हैं love you all like करे, subscribe करना ना बुले लाग लोगो बेटर ने है संड में जावरी से तोड़ दो subscribe होना चाहिए और अगर आपने मेरे को भी तक इंस्टागरम प्रोलो नहीं किया तो जाए मेरे को इंस्टागरम फोलो करे same account है रोईत कदरी फिटनेस के नाम से description में instagram का link है तो मेरे को instagram पे फोलो करो तो मज़ा आपता है बहुत हमा instagram चलाओ फोलो करो वहाँ यह था skinny fat के लिए सब कुछ कवर हो गया almost तो मैं ज़ित है कर या परसो till then not peace ज़ित है ज़ित है ज़ित है ज़ित है ज़ित है